हेलो एवरीवन, जैसे कि रिसेंटली एक बहुत बड़ी खबर सामने आई जहां पर ईरान के President Ebrahim Raisi की एक हेलीकॉप्टर क्रैश इवेंट में डेथ हो गई। तो हम इस पूरे सेशन में इसी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट डायमेंशंस कवर करेंगे और देखेंगे कि ये हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे इंपॉर्टेंट हो सकता है। बट आइए इससे पहले इस पूरे इंसिडेंट के बैकग्राउंड पर एक नज़र डाला जाए। तो बता दें दोस्तों, थोड़े समय पहले ईरान के प्रेसिडेंट Azerbaijan के एक दौरे पर गए हुए थे, जहां पर इन्होंने एक डैम का इनॉग्रेशन किया। ये डैम आरास रिवर पर लोकेटेड है और ये तीसरा ऐसा डैम था अभी जो रिसेंटली Azerbaijan और ईरान ने आरास रिवर पर बनाया है। जब इस पूरे दौरे को ख़त्म करके ये रिटर्न आ रहे थे तो बैड वेदर के चलते दिजमार प्रोटेक्टेड एरिया, जो कि एक Azerbaijan और ईरान के बॉर्डर पर लोकेटेड है, यहाँ पे इनका हेलीकॉप्टर क्रैश होने की वजह से इनकी डेथ हो गई। बट बता दें दोस्तों, इस पूरे इंसिडेंट का टाइमिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, बिकॉज थोड़े समय पहले ही ईरान ने मिस्टर रईसी और यहाँ के supreme leader Ayatollah Ali Khamenei के नेतृत्व में इसराइल पर काफ़ी सारा ड्रोन और मिसाइल अटैक किया था। ये पूरे ट्रिप का टाइमिंग इसलिए भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है बिकॉज ये उस वक्त हुआ जब ईरान और Azerbaijan के बीच के रिश्ते काफ़ी ज़्यादा क्लोज नहीं थे, बिकॉज 2023 में ही रिसेंटली ईरान में Azerbaijan के एक दूतावास में गोलीबारी का भी इंसिडेंट देखने को मिला था। इसलिए आगे आने वाले टाइम में ईरान की तरफ से क्या अपडेट्स आते हैं इस पर पूरे दुनिया की नज़र होगी। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट डायमेंशंस को कवर करने की कोशिश करते हैं जो कि हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो पहला क्वेश्चन इस पूरे इंसिडेंट के बाद तो ये जरूर आ रहा होगा सबके मन में कि ईरान में अगर किसी व्यक्ति की राष्ट्रपति पद को संभाले हुए मृत्यु हो जाती है तो इसके आगे का क्या प्रोसीजर होता है। सेम चीज़ अगर इंडिया में होती है तो इसका क्या प्रोसीजर है, और कभी ये क्या इंडियन हिस्ट्री में हुआ है क्या, और इस पूरे इंसिडेंट से रिलेटेड कौन-कौन से इंपॉर्टेंट प्लेसेस थे न्यूज़ में, वो हम मैप के थ्रू पढ़ने की कोशिश करेंगे। जैसे कि हमने Asar river पीछे देखा, वैसे ही बहुत सारे ईरान की देशों के साथ अपनी इंटरनेशनल बाउंड्रीज शेयर करता है। ये सारी चीज़ ये वाले टॉपिक में हम कवर करने की एंड में कोशिश करेंगे। यहाँ हमारा पहला क्वेश्चन ये है कि अगर ईरान में प्रेसिडेंट पद को संभालते हुए किसी की डेथ हो जाती है तो कौन सा प्रोसीजर फॉलो किया जाता है। जैसा कि रिसेंटली हमने इब्राहिम रईसी के केस में देखा, ये डायमेंशन हम इसलिए कवर कर रहे हैं कि हम देखेंगे कि इंडिया में ऐसा होने पर हम कौन सा रूल फॉलो करते हैं, ताकि हम दोनों चीज़ों को थोड़ा कोरिलेट कर पाएँ। तो बता दें article 131 ऑफ Iran constitution के हिसाब से ऐसा होने पर यहाँ के Vice President को दारोमदार सौंप दिया जाता है, बट ऐसा तभी किया जाता है जब यहाँ के supreme leader अपना कंफर्मेशन प्रोवाइड करें, बिकॉज यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट मैटर्स होते हैं उन पर उस पर फाइनल से यहाँ के supreme leader का ही होता है। इसके बाद एक काउंसिल कंसिस्ट की जाती है जो मेक श्योर करती है कि नेक्स्ट जो होगा प्रेसिडेंट का इलेक्शन मैक्सिमम 50 दिन के अंदर कंडक्ट करा दिया जाए। इस काउंसिल के जो मेंबर होते हैं वो होते हैं vice president, speaker of parliament और हेड ऑफ Judiciary.
तो इस हिसाब से हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि नेक्स्ट जो ईरान में प्रेसिडेंट इलेक्शन होगा वो जुलाई के आसपास हो सकता है। तो आइए देखा जाए कि इंडिया में हम ऐसा होने पर कौन सा रूल फॉलो करते हैं। बट इससे पहले हम देखेंगे कि कौन-कौन सी ऐसी सिचुएशंस है जब प्रेसिडेंट का पोस्ट वेकेंट पाया जाता है। पहला तो हम सबको पता है कि जब इनका टेन्योर जो होगा पाँच साल का वो एंड होने पर भी प्रेसिडेंट का पोस्ट वेकेंट हो जाता है। दूसरा कि किसी कारणवश अगर ये अपना रेजिग्नेशन दे दें Vice President को तब। तीसरा कि इम्पीचमेंट प्रोसेस द्वारा इन्हें निकाल दिया जाए। चौथा हम पूरे जो सेशन में डिस्कस कर रहे हैं बाइस डेथ। और पांचवा जो होता है कोई अदर कारण, जैसे कि अगर इनका इलेक्शन किसी कारणवश नल और वॉइड डिक्लेयर कर दिया जाए तभी भी इनकी जो पोस्ट होती है वेकेंट हो जाती है। तो इस पांच पाँच कंडीशन में हम देखेंगे कि जो पहला कंडीशन है on expiry of his tenure of five years, तो इस केस में अगला जो इलेक्शन होगा वो कंडक्ट किया जाएगा। बट अगर इस इलेक्शन को कंडक्ट करने में कोई डिले होता है तो इस केस में याद रखिएगा आप सभी लोग Vice President President जैसा एक्ट नहीं करेंगे। इस केस में जो ऑनगोइंग प्रेसिडेंट होंगे वही इस पोस्ट को होल्ड किए रखेंगे जब तक कि दूसरा सक्सेसर नहीं मिल जाता इन इनको नेक्स्ट इलेक्शन के थ्रू। तो ये केस हमको याद रखना है रखना है कि on expiry of his tenure the outgoing president will continue to hold this office. तो जो बाकी के चार कंडीशंस हैं, रेजिग्नेशन, इंपीचमेंट, डेथ और अदरवाइज जो दूसरे कारण हो, कारण हो सकते हैं, इन्हीं चारों कंडीशन में vice president act as a president until a new president will be elected. तो इसे याद रखिएगा और पहले वाले जो टेन्योर वाला कंडीशन था उससे कंफ्यूज मत करिएगा, जहाँ पर इलेक्शन में डीले के चलते अगर कोई वैकेंसी क्रिएट होती है तो या उस टाइम पे जो ऑनगोइंग प्रेसिडेंट थे वही इस office को होल्ड किए रखेंगे। बट बाकी के जो चार कंडीशंस हैं ये वाले, इसी कंडीशन में vice president acts as a president. तो आगे का जो रूल है, जो वैकेंसी अगर ऐसी होती है तो कितने दिनों में इसे फुलफिल किया जाना चाहिए। अगर इंडियन कंडीशन में इसे देखा जाए तो it should be held within six months from the date of the occurrence. ये जो केस था ईरान में जो था पचास दिन था, यही मकसद है हमारा इस ये पूरे सेशन में जो दोनों कंडीशन को कंपैरिजन करने का, ताकि आपको अगर कुछ डाउट आए या तो एमसीक्यू में पचास दिन अगर लिख दिया जाए तो आप इजीली उसे सॉल्व कर पाएँ। वरना जो हमने वहाँ पे डिस्कस किया था article 131 ऑफ ईरान का constitution क्या है, वो आपको याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। खाली ब्रीफली आप लोग इस कंपेरिजन को याद रखिएगा ताकि आपका एमसीक्यू में कोई एरर ना हो जाए। अब इसकी बात करते हैं कि अगर आपके दिमाग में क्वेश्चन आए कि जो न्यूली जो इलेक्टेड प्रेसिडेंट होंगे छः छः महीने के अंदर, तो वो पूरे पाँच साल के लिए होंगे या जो प्रेसिडेंट का जो बाकी का टेन्योर बचा होगा उसी त, उसी टाइम तक इस पोस्ट को संभाले रखेंगे। तो बता दें आपको कि जो न्यूली इलेक्टेड प्रेसिडेंट आएंगे वो पूरे के पूरे पाँच साल को सर्व करेंगे।
इसके बाद जो भी नया नया आदमी इस पे इलेक्ट होता है एज अ प्रेसिडेंट, उसको सारा का सारा पावर और इम्यूनिटी प्रोवाइड होती है जो एज अ प्रेसिडेंट को प्रोवाइड की जाती थी। अगर इस केस में Vice President का भी पोस्ट अगर वेकेंट हो, अगर आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आए कि अगर प्रेसिडेंट नहीं है तो Vice President को इलेक्ट किया जाएगा, अगर Vice President भी नहीं है तो इस कंडीशन में जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे वो एज अ प्रेसिडेंट जैसा एक्ट करेंगे, और अगर वो भी नहीं है तो सीनियर मोस्ट जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट जो अवेलेबल होंगे वो एक्ट एज अ प्रेसिडेंट। तो ये सारी कंडीशंस आप याद रखिएगा। ये सारे रूल्स जो हैं इंडिया में वैकेंसी जब प्रेसिडेंट की क्रिएट होती है तो ये हम फॉलो करते हैं। तो चलिए हम अब अपने अगले डायमेंशन की तरफ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि has it ever happened in Indian history की प्रेसिडेंट पोस्ट पे रहते हुए किसी की पास्ट में डेथ हो गई थी क्या। तो बता दें दोस्तों, इंडियन हिस्ट्री में ऐसा दो बार हो चुका है और पहली बार ये डॉक्टर Zakir Hussain जी के साथ हुआ जब ये 1967 और 1969 के बीच as a third president of India के रूप में हमें सर्व कर रहे थे। दूसरी बार ये fakhruddin ali ahmed जी के साथ हुआ जो कि हमारे फिफ्थ प्रेसिडेंट थे और इनका टेन्योर था 1974 और 1977 के बीच का। तो ये दोनों फैक्ट्स आप याद रखिएगा। और आगे चलते हैं और देखते हैं कि जो जो इंपॉर्टेंट प्लेसेस थी इस पूरे इंसिडेंट के दौरान वो हम डायरेक्टली मैप के थ्रू पढ़ने की कोशिश करेंगे ताकि अगर यहाँ से कोई डायरेक्टली क्वेश्चन फंसे तो हम उसे ईजिली तरीके से सॉल्व कर पाएँ। तो जैसा कि ये पूरा इंसिडेंट ईरान से रिलेटेड है तो हम देखेंगे कि ईरान कौन-कौन से कंट्रीज़ के साथ इंटरनेशनल बॉर्डर शेयर करता है। तो पहला देश है इराक, दूसरा अर्मेनिया, तीसरा Azerbaijan, तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान। तो ये छः कंट्रीज़ हो गई, कोई बचा तो नहीं, एक बार देख लेते हैं। हाँ, तो देखिए यहाँ पे टर्की भी है, ये वाला जो एरिया है, तो टोटल सेवन कंट्रीज़ हो गई टर्की को लेके, Iraq, Turkey, Armenia, Azerbaijan, Turkmenistan, Afghanistan, Pakistan. और नॉर्थ में अगर वाटर बॉडीज़ की बात की जाए तो कैस्पियन सी को देख सकते हैं, साउथ और साउथ वेस्ट में पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान है, और ये जो बीच का रीजन है ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज है। तो ये सारे प्लेसेस आप एक बार याद रखिएगा। इनिशियली हमने जैसा देखा था कि डिजमार प्रोटेक्टेड एरिया ही था जहाँ पर ईरान के प्रेसिडेंट का हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था। तो बता दें ये एक वाइल्ड लाइफ कॉरिडोर है जो कि Azerbaijan और ईरान के इंटरनेशनल बॉर्डर के बीच स्थित है। अगला जो प्लेस था वो अरास रिवर था, जो कि जो कि हमने देखा कि यहीं अपने दौरे पर इन्होंने ईरान के प्रेसिडेंट ने एक डैम का इनॉग्रेशन किया था, जो कि टर्की, अर्मेनिया, टर्की को देख सकते हैं, अर्मेनिया को देख सकते हैं, Azerbaijan और ईरान से होकर गुजरती है और आगे जाके ये कूरा रिवर से मिल जाती है और इवेंचुअली कैस्पियन सी में जाके मिल जाती है। तो ये चीज़ें याद रखेंगे और ये देख लेंगे कि ये मेन ट्रिब्यूटरी है कूरा की और कौन-कौन से कंट्रीज से ये होकर गुजरती है। और एक इम्पोर्टेंट फैक्टर की अगर इजीली क्वेश्चन कोई आ जाए कि कौन से कॉन्टिनेंट में है तो ये याद रखिएगा कि ये एशिया में ही है। तो ये सारे प्लेसेस को आप याद रखिएगा, बिकॉज अगर यहाँ से कोई ईजिली क्वेश्चन आता है एमसीक्यू फॉर्मेट में तो हम इसे हम एग्जाम में बहुत ईजी तरीके से सॉल्व कर सकें।
अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और आगे भी ऐसे ही इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे साथ बने रहें। जय हिंद।